आपको बहुत इच्छा होती होगी जानने की कि Business to Consumer Sales क्या होती है, या कभी-कभी आपने सुना होगा b to c sales, तो ये क्या होती है, b to c sales क्या होती है, आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो ये बी का मतलब हो गया बिजनेस और सी का मतलब हो गया कंज्यूमर। तो Business to Consumer Sales यानी कि कोई भी बिजनेस है या कोई भी कंपनी है, कोई भी मैन्युफैक्चरर है, वो डायरेक्टली माल जो है कंज्यूमर यानी कस्टमर को बेच रहा है। तो बीच में रिटेलर्स नहीं है, बीच में कोई शॉप नहीं है, बीच में डीलर डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है, डायरेक्टली जो कंपनी है वो कंज्यूमर को सेल कर रही है। ये सेल कहलाती है b to c sale या Business to Consumer Sales. यहां पर कोई भी मिडिल मैन नहीं होता है, यानी जो बिजनेस है उसको एक्स्ट्रा पैसे नहीं देने पड़ते बीच में मिडिल मैन को, और वो कुछ पैसे कम कर देती है ताकि कस्टमर को फायदा हो जाता है। b to c sales जो है वो 1990 के दौरान काफी ज्यादा पॉपुलर हो गई थी, जब इंटरनेट का प्रचलन काफी ज्यादा बढ़ गया था और काफी लोग स्मार्टफोन का यूज करने लगे थे। साथ ही इंटरनेट से वो ब्राउजिंग भी करने लगे थे, जिससे कंपनियों की पकड़ कंज्यूमर तक काफी आसान हो गई थी। हालांकि काफी पहले काफी सारे जो एंटरप्रेन्योर थे, जो कंपनी वाले थे, वो इस चीज की शुरुआत कर चुके थे, लेकिन सबसे पहले जो इसकी शुरुआत हुई थी वो मिशेल एल्ड्रिच, जो कि एक एंटरप्रेन्योर थे, एक कंपनी के संचालक थे, उनकी काफी सारी कंपनियां थी, उन्होंने पहली बार b to c sales वाला जो आइडिया है उसको धरातल पर लाया।
पहली बार उन्होंने 1979 में टेलीविज़न प्रचार के माध्यम से अपना प्रोडक्ट बेचना स्टार्ट किया, जो कि बाद में यही ई कॉमर्स बन गया, यानी ई कॉमर्स की भी जन्मदाता यही हैं।
इस समय ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया है और इसके डिफरेंट डिफरेंट रूप में b to c sales की जा रही है। काफ़ी सारे तरीके से Business to Consumer Sales होती है आज की डेट में। आइए जानते हैं इन सब तरीकों के बारे में। यहाँ पर पहला तरीका जो काफ़ी प्रचलन में आया था वो है डायरेक्ट सेलिंग का, जैसे कि एम, एम एल एम कंपनियां करती हैं या डोर टू डोर सेल की जाती है। इसमें ये डायरेक्ट सेलिंग होती है और यहाँ पर इसी तरह से सेल्स की जाती है। दूसरा जो इसका रूप है वो है ऑनलाइन सेल्स, यानी जो कंपनियां हैं वो ऑनलाइन माध्यम से डायरेक्टली कस्टमर को बिल करती हैं, सामान बेचती हैं, जैसे कि फ्लिपकार्ट और अमेजन। तीसरा जो इसका रूप है वो है एडवर्टीजमेंट बेस्ड सेल्स, जैसे कि टेलीविज़न के माध्यम से हम लोग सेल करते हैं। टेलीविज़न पे आप देखते हैं किसी प्रोडक्ट की काफ़ी तारीफ होती है, नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करना होता है और प्रोडक्ट बिक जाता है डायरेक्टली कस्टमर को।
इसी तरह से हम किसी वेबसाइट पे जाते हैं, वहाँ पर किसी प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट आता रहता है, हम उस लिंक पर क्लिक करते हैं और उस प्रोडक्ट को खरीद लेते हैं। ऐसे ही यूट्यूब की तरफ से भी मार्केटिंग की जाती है, एडवर्टीजमेंट बेस यूट्यूब पे किसी प्रोडक्ट के बारे में बताया जाता है और हम उसको खरीद लेते हैं। इसका जो अगला रूप है वो है कम्युनिटी बेस्ड सेलिंग। जैसे कि व्हाट्सएप पे काफ़ी महिलाएं अपने घरेलू सामान का कोई ग्रुप बना लेती हैं और वहां से सलवार, कुर्ती या कोई भी किचन वाला सामान बेचती रहती हैं। ऐसे ही फेसबुक पे काफ़ी सारे ग्रुप बने हुए हैं ऑनलाइन सेलिंग के, सोशल मीडिया का भी इसी तरह से इस्तेमाल किया जाता है। अगला जो इसका रूप है वो है फी बेस्ड सेलिंग। जैसे कि नेटफ्लिक्स। नेटफ्लिक्स क्या करता है, वो कोई वेब सीरीज बनाता है और डायरेक्टली कस्टमर को एक्सेस दे देता है, उसके बदले में वो कुछ पैसे लेता है और कस्टमर बिना किसी बिचौलिए के डायरेक्टली उस वेब सीरीज को देख पाता है। तो ये थे कुछ उदाहरण और कुछ रूप b to c sales के। मुझे उम्मीद है आपको ये काफ़ी क्लियर हो गया होगा ये कॉन्सेप्ट। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर जरूर करें।